फ्रेंड्स, Joint Photo बनाने के लिए आपको अपने photoshop में do Photo ओपन करने हैं। Photoshop में डबल क्लिक करेंगे। मेरे पास ये do Photo अलग अलग है तो मैं इनको photoshop में ओपन करता हूँ। इसी तरह आप अपनी do Photo Photoshop में ओपन कर लेना। अब फ्रेंड्स, इन्हें Joint Photo करने के लिए हमें एक न्यू शीट लेनी है। कंट्रोल एन प्रेस करेंगे और फ्रेंड्स इसमें यहाँ पे अपनी शीट का नाम डालेंगे। विड्थ में हम 1.8 रखेंगे और हाइट में हम 1.4 रखेंगे और ये फ्रेंड्स इंच में रहेगा और रेजोल्यूशन 300 और फिर इसको ओके करेंगे। अगर फ्रेंड्स आप डिस्क्रिप्शन से action को डाउनलोड करके बनाना चाहते हो तो आपको इसी साइज़ की शीट लेनी होगी, तभी action काम करेगा। अगर आप अपने हिसाब से अपना पासपोर्ट साइज़ बनाना चाहते हो तो आप वीडियो के साथ साथ अपना नया action बना सकते हो। सिर्फ फ़र्क यही है कि आपकी शीट दूसरे साइज में हो जाएगी और ये शीट दूसरे साइज में है, बाकी प्रोसेसर सेम रहेगा। तो हमें करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे एक फोटो को लेके आना है। तो मैं इस फोटो को माउस से पकड़ के इस शीट पे लेके आऊंगा। इसको थोड़ा बड़ा करेंगे और कंट्रोल टी से इसको शिफ्ट प्रेस करके इस तरह से छोटा कर लेना है। यहाँ पे हम इसको इस तरह से सेट करेंगे और इंटर प्रेस करेंगे। इसको हमें इस तरफ लेके आना है क्योंकि लेडीज का फोटो ज्यादातर राइट हैंड की तरफ रहता है। और अब हमें इस इमेज की कटिंग करनी है। अगर फोटो में बैकग्राउंड प्लान है तो आप मैजिक टूल से एक क्लिक में उसको हटा सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स ये प्लेन बैकग्राउंड नहीं है तो मैं इसकी कटिंग पेन टूल से करता हूँ। यहाँ ऊपर से पाथ सेलेक्ट करेंगे और इसकी कटिंग इस तरह से हमें कर लेनी है। फ्रेंड्स मैं एक बार इसकी पहले कटिंग कर लेता हूँ। कटिंग पर मैंने एक पहले से वीडियो बना के रखी है, अगर आपने नहीं देखी है तो आप ये वाली वीडियो देख सकते हैं, आई बटन में मिल जाएगी। तो चलिए मैं एक बार इसकी जल्दी से कटिंग कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स कटिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ तक यह हमारा पाथ तैयार हो चुका है। अब इसका सिलेक्शन बनाने के लिए कंट्रोल इंटर प्रेस करना है। तो इसका ये सिलेक्शन बन चुका है। इसमें फेदर लगाएंगे या सिलेक्ट पे जाएंगे, यहाँ से फेदर पे जाएंगे और इसमें मैं दो का फेदर रखता हूँ और ओके करेंगे। फ्रेंड्स अब मूव टूल सेलेक्ट करके और माउस के जरिए इसी सीट पे लेके आएंगे इसको और कंट्रोल टी से हम फिर से इसको इस तरह से छोटा करेंगे। फ्रेंड्स हमें इस तरह से इसको छोटा कर लेना है। अब फ्रेंड्स इस इमेज को हम थोड़ा कंट्रोल टी से छोटा करेंगे इस तरह से और इस इमेज को कंट्रोल ब्रैकेट से ऊपर लेके आएंगे और इसका हमें इतना सिलेक्शन कर लेना है। इस तरह से पेन टूल से इसका इतना सिलेक्शन बना लेना है। और फ्रेंड्स इसको वापस कंट्रोल ब्रैकेट से बैक करेंगे और हम इसको इंटर प्रेस करेंगे यहाँ पे कंट्रोल इंटर, तो ये सिलेक्शन इस तरह से हो जाएगा। अब हमें इस पे क्लिक करके जेंट्स वाली इमेज पे और फेदर लगा के और डिलीट बटन प्रेस करना है। फ्रेंड्स इस तरह से इमेज का बाकी का हिस्सा हमें डिलीट कर देना है। अगर आपकी इमेज क्लियर है, बराबर है दोनों कंधे वगैरह, तो आप उसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आप कंट्रोल डी से इसको अनसेलेक्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर इस तरह से इमेज के आपके फोटो में कोई और ऑल्ट प्रेस करके और माउस से एक बार ये सिलेक्ट करना कलर और यहाँ से इसको इस तरह से फील कर देना। तो फ्रेंड्स अब हमें इसमें पीछे बैकग्राउंड में कलर देना है, जो लेडीज की फोटो में कलर है इसी को हम इसमें फील करेंगे। पेंट बुकेट टूल लेंगे यहाँ से और इस कलर को सिलेक्ट करेंगे और मूव टूल सेलेक्ट करके इस बैकग्राउंड को सिलेक्ट करेंगे और फिर हमें पेन टूल लेके और फिर से हमें बैकग्राउंड में ये कलर फील कर देना है। अगर फ्रेंड्स आपकी इमेज में कोई कलर नहीं है तो आप कोई भी कलर उसमें फील कर सकते हैं दोनों में इस तरह से। और फिर फोटो को सिलेक्ट करके कंट्रोल एम करेंगे और थोड़ा इसको लाइट करेंगे इस तरह से और इसमें कंट्रोल बी करके थोड़ी रेडनेस बढ़ाएंगे इस तरह से और इस फोटो की थोड़ी रेडनेस कम करेंगे। इस तरह से हमें कलर मिक्स कर लेने हैं ताकि दोनों फोटो एक सी नजर आए। तो इस तरह से कलर हमारे इसमें मिक्स हो चुके हैं और इंटर प्रेस करेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ तक हमारे फोटो अब कंप्लीट हो चुके हैं। अब आप अगर एक्शन से बनाना चाहे तो आपको बस एक्शन पे वन क्लिक करनी है, आपके पासपोर्ट फोटो रेडी हो जाएंगे। लेकिन यहाँ तक आपको अपनी शीट पे खुद काम करना पड़ेगा और फिर उसके बाद वन क्लिक में फोटो तैयार होंगे। और फ्रेंड्स, आप अपना पासपोर्ट साइज अलग से तैयार करना चाहते हो तो आप अपना अलग से तैयार करके इसी तरह उस शीट पे लेके और दोनों फोटो को ज्वाइंट कर लेना। उसके बाद action कैसे बनाना दोनों फोटो का, चलिए वो सीखते हैं। सबसे पहले हम यहाँ विंडो में जाके लेयर ओपन करेंगे और इन बैकग्राउंड और ये दोनों फोटो को मर्ज करेंगे। कंट्रोल शिफ्ट और ई प्रेस करेंगे तो ये एक लेयर में तैयार हो जाएगी। अब फ्रेंड्स, हमें action तैयार करना है, उसके लिए हमें विंडो में जाना है। यहाँ से हम action ओपन करेंगे। यहाँ से हम ऊपर तीर के निशान से न्यू शीट लेंगे और यहाँ पे हम joint photo नाम रख लेते हैं और ओके करेंगे। अब यहाँ से हम action रिकॉर्ड करेंगे। जो भी फोटो में हम काम करेंगे वो हमारे action के जरिए होता चला जाएगा। आप चाहे तो यहाँ से शॉर्टकट की भी तैयार कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें शॉर्टकट की नहीं रखूँगा क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा action बन चुके हैं। और रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे, यहाँ से कंट्रोल एन करके न्यू शीट लेंगे। ये हमारी न्यू शीट आ चुकी है। यहाँ से फोर सिक्स की एक शीट लेंगे, ओके करेंगे। और फ्रेंड, इसको हम कंट्रोल ए करके और यहाँ पे एडिट पे जाके स्ट्रोक पे जाएंगे। यहाँ पे इसको फाइव का स्ट्रोक रखेंगे। ब्लैक कलर रखता हूँ मैं, आप चाहे तो कोई भी कलर रख सकते हो। ओके करेंगे और कंट्रोल सी करेंगे, इस पे लाएंगे और इस शीट पे हम कंट्रोल we करेंगे, इसको पेस्ट यहाँ पे ऊपर सेट करेंगे इसको और कंट्रोल जे से इसकी एक कॉपी तैयार करेंगे। माउस से पकड़ के कॉपी को इस तरफ लेके आएंगे और इसको इस तरह से तैयार करेंगे। कंट्रोल ई से इसको मर्ज करेंगे, कंट्रोल जे से इसकी कॉपी करेंगे और माउस से पकड़ के नीचे लेके आएंगे। फिर से कंट्रोल ई से इसको मर्ज करेंगे और फिर से कंट्रोल जे से इसको कॉपी करेंगे और फिर नीचे लेके आएंगे माउस से। ये हमारी शीट पे आठ फोटो बन चुके हैं। अब यहाँ से हम action को स्टॉप करेंगे। अब फ्रेंड्स, इसे चेक करने के लिए एक बार इसको मैं कट करता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने ये दो फोटो ओपन कर लिए हैं। अब मैं कंट्रोल एन से एक पासपोर्ट साइज की शीट लूंगा। यहाँ से मैं वही साइज डालूंगा 1.8 और 1.4 और इंटर प्रेस करेंगे। अब फ्रेंड्स, इस इमेज को मैं इस पे लेके आता हूँ और इसको भी मैं इस पे लेके आऊँगा। मैं ये सिर्फ चेक करने के लिए आपको दिखा रहा हूँ कि action हमारा काम करता है या नहीं। और कंट्रोल शिफ्ट से इसको मर्ज करेंगे इस तरह से और ये अब हमारा action है। इस action पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम प्ले के निशान पे क्लिक करेंगे। अगर आप अपनी कोई की रखोगे तो आपको वो की प्रेस करनी होगी। मैंने कोई की नहीं रखी है तो मैं इस प्ले के निशान पे क्लिक करता हूँ एक बार। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप अपने अडोब फोटो 7.0 में दो अलग अलग फ़ोटो को ज्वाइंट करके बहुत आसानी से वन क्लिक में action द्वारा आठ फ़ोटो तैयार कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.